प्लीज सब्सक्राइब दी चैनल एंड लाइक बटन जहन दोस्तों तो कैसे आप सब एक मेरे फ्रेंड ने किसी ने कमेंट किया था और बोला था कि भाई जहन दोस्तों बोला करो हेलो फ्रेंड्स की जगा मतलब फील आता है यार अच्छा लगता है तो आज से हम यही बोलेंगे और फ्रेंड्स आज हम जिसके साथ बैटल करने वाले हैं बड़ा ही भानक बंदा है यह वी आईपी 12 लेवल 78 का है इसके आदे पोकेमोन शाइनीज है जिसकी वज़े से वो लेजिंड्रीज की लीग को भी क्रॉस कर जाते है शाइनी टायर अने टायर है इसके पास जिसका SS693 जाता है देख रहे हो आप इसका आटाक ही 155 है किसी की भी बैंड बजा सकता है बाकी सारे आटाक पुल अक्यूरेसी के और बहुत ही जादा स्ट्रॉंग है इसके बाद आरशियस ये नॉन शाइनी है और काफी डीसेंड मूज है लेकिन इसके पास लेफ्ट ओवर है हर चांस में काफी सारी HP रिकवर कर सकता है ये अपनी इसके बाद है मेटाग्रॉस ये भी शाइनी है और इसका अटाक स्टेट और डीफेंस स्टेट काफी जादा हाई है दोस्तों इसके पास ये मिस्टिकल एलॉई भी है जिसके वैसे इसका अटाक और डीफेंस बहुत जादा बढ़ जाता है अगला है इनके पास गार्चॉंप ये भी शाइनी और मूज इसके भी कुछ कम नहीं फायर फैंग, ड्राइगन क्लॉव, क्रैंच चर्थ को एक सभी के सभी भायान है और सबसे भायानक पोकेमोन जो इसकी टीम में है वो कोई और नहीं है भाई डार करा है ये भी शाइनी है, इसके स्टाइट्स भी काफी हाई जा रहा है और सबसे भायानक ये बंदा अपने डार क्राइग की स्टाइजी के साथ खेल रहा है इसके dark cry की strategy क्या है आप लोग देख लो double team यूज़ करके ये अपनी accuracy मतलब evasiveness ऐसे ही कुछ बोलते हैं जिससे अपना Pokemon opponent के attacks को बहुत ही ज़ादा dodge कर सकता है तो evasiveness सबसे जल्दी ये बढ़ाएगा double team यूज़ करेगा 6 बार then dark void यूज़ करके आपके Pokemon को सुला देगा और उसके बाद bad dreams यूज़ करेगा जिसके आपके Pokemon हर turn में HP होता जाएगा धीरे धीरे हर turn में आपका Pokemon weak होगा आपके Pokemon की HP जाए हर turn में then आपका Pokemon सोड़ा होगा कुछ नहीं कर सकता अगर आपके Pokemon को sleep clock ना आता हो तो उस समय ये shadow ball यूज़ कर गया आपके Pokemon की band वया आदेगा बड़े आराम से इसके बाद अगला Pokemon और आखरी जो इसके पास है वो है इसका gengar जिसको toxic टीगा ड्रेंड, destiny, bond और shadow ball जैसे बायनक moves आते हैं तो friends recent में मैंने कहां यहां trade में आके टीएम एक्सचेंज में कुछ टीएम को एक्सचेंज कर रहा है जिसके बाद से मुझे toxic मिल गाया और आज मैं अपने एक Pokemon को toxic देने वाला हूँ मैं सोचाँ शडेंजा को दे दूँ तो मैं यह इसलिए बता रहा हूँ कि कि यह बात भी कुछ लोगों ने पूछी दिए हूँ कि नए टीएम कैसे मिलेंगे और Pokemon को कैसे देंगे टीएम तो यहां पे जिन जिन moves पे study लिखागा वो आप अपने Pokemon को सिखा सकते हैं toxic पे study लिखाएं तो मैं Leech Life की जगा toxic सिखाने वाला हूँ कि यह Leech Life इतना कुछ ज़्यादा काम में भी नहीं आता था तो चलो हमारे Pokemon ने toxic सीख लिए है और हमारा opponent गया भूग गया बहुत गलत हुआ यार जिससे battle करने वाले थे वो ही गया भूग गया यह रहा वो बंदा जिससा battle करने वाले है तो चलो इसका यह Pokemon जिसे हम नहीं आ रहा पाएंगे मुझे वो यही लग रहा है लेकिन इसके सामने वो strategy काम में नहीं आई हमारी वाबो फैट वाली सबसे भाया ना किसका टारानिटारी लग रहा है चलो राइपीरियर को ले चलते हैं तेन टारानिटार के लिए हम यूज करेंगे वो फैट कहां गया यह रहा उसके बाद लोग दिया रजरिगास हमारे में बैटल करने वाले रहेंगे तेन एक स्पेस जाई हमारे शेडिंजा के लिए और इस पार मैं सोच रादर ड्राइगनाइट को ना यूज करते हुए स्नूल एक्स को ले जाओं क्योंकि इस पे कुछ मूस का सर नहीं होगा लेकिन वो बहुत ही जादा स्ट्रॉंग है तो मैं सोच राइगनाइट को ले चलते हैं और मिंट बैरी दे देते हैं इससे ताकि यह स्लीप ना हूँ सेम यही एजरिकास को भी दे देते हैं क्योंकि यह बहुत फास्ट है काम में आएगा यह और यह बैरी वाबफेट को भी दे देते हैं तो चलो पैडल शुरू करते हैं दोस्तों आ गया है शक्ती माई टारानिटर स्चल्थ रॉक यूज़ करेंगे मुझे नहीं लगता स्चल्थ रॉक जादा कुछ काम में आएगा इस बार अब सारे पोकेमोन्स यार इतने जादा स्ट्रॉंग हैं किसी पे भी किसी मूव का असर होने वाला है सबसे पहले टारानिटर को बाई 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 बोलता है चलो बाई बाई टारानिटर अब आ चुका है अर्शियस इसके लिए मैं लेके जाओंगा शडीन जाओंगा सबसे पहले इसे टॉक्सिक करते हैं चलो यह हो गया है पॉईजन अब इसी के साथ साचोने पर सुहावा कंट्यूजरे भी यूज़ कर देंगे हैं तो कि यह बार बार रिकवर यूज़ कर रहा है अब फ्यूरी स्वाइप्स यूज़ करते हैं बस वो रिकवर ना करे यार अगर उसने रिकवर नहीं किया ना तो हमारा काम बन जाएगा और खतरनाक तरीके से पोईजन वर्क कर रहा है यार हमारा एक टाइम आएगा जब इसका रिकवर किसी काम का नहीं आएगा ओ माइगाद गए भाईया अर्शियस अच्छा आप तो गए बाई बाई शिट रिकवर यूज़ कर लिया उसने फिर से बहुत गलत हुआ यह और इसी के साथ आज़ियस गया है लो मेटाग्रोस मेटाग्रोस पे टॉक्सिक का ब्लेकुल इफेक्ट नहीं होने वाला क्योंकि यार्श टील टाइप पोकेमाइट पे टॉक्सिक जैसे मूव्स इफेक्ट नहीं करते ब्लेकुल इसको इसी तरह से हराना बढ़ेगा कंफ्यूस करकरके अच्छा है इसके पास लेफ्टोबर्स भी नहीं है और ये किसी तरह से अपनी अच्पी हील भी नहीं कर सकता तो थोड़ा एजी रहेगा इसे हराना आप लोग सोच रहा होंगे मैं एक अच्छा कासा अपोनेंट खो दिया पीछे क्योंकि एक बंदा था जिसको हराना भी मुझे 69 पॉइंट्स मिल रहे थे ये शाद इससे जादा कुछ मिल रहे थे लेकिन फिर भी यार स्टार्टिंग से जिस से बैटल करने का सोचा इसी से बैटल करेंगे न और वो इतना स्ट्रॉंग लग भी नहीं रहा था यार यह ज्यादा भाया नक है याई पी क्वेल का बंदा है यारती धोड़ी है कोई गार्ट्रॉंप आ चुका है और इसके लिए रेजरिगास को ले चले हैं लूजिया को रेजरिगास को ले चलते हैं शिट यार मैंने सोचा था रेजरिगास जादा फास्ट होगा लेकिन नहीं यार काट्रॉंप जादा फास्ट था रैंड बजा दी यार इसमें एक हिट में बहुत भायाना क्यार काट्रॉंप और उसका टागन किया चलो यह गया वो पोकेमोन आ गया जिससे सबसे जिसका अब से ज्यादा डर था हमें और हमने अब तक लूगिया को वह बहरी नहीं दी पोहुत साही यार एक हिट में ने पड़ गया वो किसी और की जरूरत ही नहीं पड़ी यार ऐसा वैसा थोड़ी है लूगिया यार हमारा शेट यह कैसे में सोगा है अब आर या पार यार और जीच चुके हैं हम तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आये तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो वीडियो को लाइक कर दो एम करते हैं वीडियो पर 500 लाइक के लिए तो फ्रेंड्स प्लीज लाइक कर दो